गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज का हमारा टॉपिक है शब्द रचना। सबसे पहले हम शब्द के बारे में जानते हैं। वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। जैसे बस, ब हलंत प्लस आ प्लस स हलंत प्लस अ। लड़की, ल हलंत प्लस आ प्लस ड़ा हलंत प्लस आ प्लस का हलंत प्लस ई। बस लड़की, ये क्या है? शब्द है। ये विभिन्न वर्णों के मेल से बने हैं। तो वर्णों के मेल से शब्द बनाना ही शब्द रचना कहलाता है। हिंदी शब्दों का वर्गीकरण। हिंदी शब्दों का वर्गीकरण तीन आधारों पर किया गया है। फर्स्ट, उत्पत्ति के आधार पर। सेकंड, बनावट के आधार पर। थर्ड, प्रयोग के आधार पर। फर्स्ट, उत्पत्ति के आधार पर शब्द चार प्रकार के के होते हैं। तत्सम शब्द। तत्सम शब्द ये वे शब्द होते हैं जो संस्कृत भाषा से आए हैं तथा इनका हिंदी में ज्यों का त्यों प्रयोग होता है, जैसे सर्प, रात्रि, सूर्य आदि। और तद्भव शब्द वो होते हैं जो संस्कृत भाषा के जिन शब्दों के रूप में परिवर्तन किए गए हैं, उनका हिंदी में प्रयोग किया जा रहा है, परिवर्तन करके हिंदी में प्रयोग किया जा रहा है, वे तद्भव शब्द कहलाते हैं। जैसे सर्प है, ये तत्सम शब्द है और इसका तद्भव क्या बन गया? शाप। इसी तरह रात, सूरज आदि। देश शब्द, देश प्लस जा यानी देश में जन्मा, देश में प्रचलित यानी जो आम बोलचाल की भाषा होती है जिनका हम हिंदी में प्रयोग करते हैं, वे देशज शब्द कहलाते हैं। जैसे पगड़ी, खिचड़ी, जूता आदि। विदेशी शब्द, जैसे कि विदेशी शब्द ऐसे होते हैं जैसे जो अंग्रेजी, फारसी, अरबी, ये विदेशी भाषाओं से हिंदी में आए हैं, उन्हें हम विदेशी शब्द कहते हैं। जैसे डॉक्टर, लालटेन, टिकट आदि। बनावट के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं। रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द ये ऐसे शब्द होते हैं जिनके हम टुकड़े नहीं कर सकते, इनके अर्थ रूढ़ हो गए हैं। जैसे घर, घर अगर हम इसके टुकड़े करेंगे घर।